नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो को आप पूरा लास्ट तक ज़रूर से वॉच करें। सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं जो एंथ्योमेलिन इंजेक्शन आता है वेटनरी में, काफ़ी ज़्यादा इसका यूज़ होता है और लगभग तीन चार बीमारियों में इसको उपयोग में लाया जाता है। तो इसके बारे में आज मैं आपको पूरा बताऊंगा कि कब कब इसे पशु में उपयोग में लाया जा सकता है, किस पशु में इसकी क्या डोज रेट रहेगी और क्या ये जो इंजेक्शन है ये प्रेगनेंसी सेफ़ है। ये सब कुछ हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं, तो वीडियो पर पूरा एंड तक बने रहिए। और अगर आप veterinary classes YouTube channel पर नए व्यूअर हैं तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और साथ में जो बेल आइकन होता है उसको भी आप प्रेस कर लीजिए ताकि मैं आपके लिए जो भी वीडियो डालूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। सो गाइस, इस इंजेक्शन को आप ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरह से परचेज़ कर सकते हैं और वेटनरी हॉस्पिटल्स और डिस्पेंसरीज में इसकी सप्लाई आई हुई होती है, वहाँ से भी आप इसको ले सकते हैं। और उपयोग हमेशा वेटनरी डॉक्टर की सलाह के अनुसार और उनसे ही उपयोग में लाना होता है, ठीक है। तो गाइस, अब हम बात करते हैं कि ये जो इंजेक्शन होता है इसकी 50 एम एल की वायल आती है, ठीक है। 50 एम एल की जो है वायल आपको देखने को मिल जाती है। और इस इंजेक्शन को हमेशा जो हमारी गाय होती है, भैंस होता है, ठीक है, भैंस होती है और घोड़ा होता है और डॉग, इन स्पीसीज़ में ही उपयोग में लाया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। जैसे कि मुर्गियां हो गई, गोट हो गई, शीप हो गई, तो इन स्पीसीज़ में इनको लगाना नहीं है आपने, इन स्पीसीज़ में आपको अवॉइड करें इस इंजेक्शन को लगाना, ठीक है। और बहुत सारे पशुपालक भाइयों का ये भी कमेंट आता है कि क्या ये इंजेक्शन प्रेगनेंसी सेफ़ है, क्या एंथोमेलिन इंजेक्शन प्रेगनेंसी सेफ़ है। तो guys, Anthiomaline pregnancy safe injection है, इसको प्रेग्नेंट एनिमल में लगाया जा सकता है, ठीक है। हालांकि डोज रेट का आपको ध्यान रखना है जो कि मैं आपको आगे बताऊंगा। बाकी प्रेगनेंसी सेफ़ है, आप क्या कर सकते हैं, प्रेग्नेंट गाय भैंस में है तो उसमें डोज को थोड़ी कम करें, बाकी आप प्रेग्नेंट पशु में इस इंजेक्शन को उपयोग में ला सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि किन किन रोगों में इस इंजेक्शन को, एंथोमेलिन इंजेक्शन को उपयोग में लाया जा सकता है। सो गाइज़, आइए जानते हैं कि किन किन रोगों में ये जो एंथोमेलिन इंजेक्शन है ये वर्क करता है, यानी कि काम करता है। सो गाइज़, ये जो एंथोमेलिन इंजेक्शन है ये पशुओं में तीन चार रोगों पे काम करता है जो कि पशुओं में बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं, होते हैं, ठीक है। और इसके अलावा इस इंजेक्शन का फील्ड में काफ़ी ज़्यादा वर्क होता है, ठीक है। तो गाइज़, जैसे कि आपके एनिमल में नेज़ल ग्रैनुलोमा एक बीमारी होती है, ठीक है, उसमें ये पशु में वर्क करता है। इसके अलावा जो पशु के शरीर में वाट्स वगैरह हो जाते हैं या फिर पशु के में क्या होता है कि ट्यूमर हो जाता है, ठीक है। तो गाइस, जैसे कि अगर हम बात करें नेज़ल ग्रैनुलोमा की, तो नेज़ल ग्रैनुलोमा में क्या होता है कि बहुत ही गाढ़ी मात्रा में जो स्राव होता है वो नाक से बाहर निकलता है, यानी कि पस हो सकता है, मवाद हो सकता है, ठीक है। और क्या होता है कि जो पशु का नाक होता है, जो नॉस्ट्रिल होता है, उसके अंदर ट्यूमर बन जाता है, ठीक है फ्रेंड्स, ट्यूमर उसमें बन जाता है, ठीक है, और थोड़ी बहुत मतलब वहाँ से ब्लीडिंग भी आती है। तो ये जो नेज़ल ग्रैनुलोमा है उसमें ये जो इंजेक्शन है ये उपयोग में लाया जाता है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों क्या होता है कि जो वाट्स होते हैं जो कि पशु के पूरे शरीर में होते हैं, ठीक है, और वाट्स को ये बिल्कुल पूरी तरह से किल कर देता है, लेकिन इसका जो असर होता है वाट्स पे वो धीरे धीरे होता है, ठीक है। तो वाट्स पे भी पशु में जो है ये काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट है इसका, ठीक है। और दोस्तों इसके अलावा ये जो है ये एनिमल में बहुत सारी और भी, जैसे कि पेपिलोमेटोसिस, यानी कि क्या होता है कि जो कैटल होते हैं उनमें क्या होता है कि कई बार जो उनकी लेयर होती है, स्किन की लेयर होती है, वहाँ पे भी ट्यूमर बन जाता है, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में भी, और ट्यूमर बन जाता है तो फिर कैंसर होने का खतरा बना रहता है, तो ऐसी कंडीशन में भी ये जो इंजेक्शन है इसको एनिमल में उपयोग में लाया जाता है, ठीक है। तो गाइज़ ये जो मोबाइल स्क्रीन पर पिक देख रहे हैं ये जो है नेज़ल ग्रैनुलोमा की है, जो कि पशु के नाक में क्या होता है कि ट्यूमर बन जाता है, ठीक है। अब दोस्तों इसमें आपको और बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिन पर ध्यान देने की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो कौन-कौन सी वो बातें हैं, ठीक है। तो गाइज़ इसमें क्या होता है कि ये जो इंजेक्शन है, ठीक है, ये आपको कभी भी जो भेड़ और बकरियां होती हैं, यानी कि जो स्मॉल स्पीसीज़ होती हैं, भेड़ बकरियों में इस इंजेक्शन को आपने कभी भी उपयोग में नहीं लाना है, ठीक है। भेड़ बकरियों में अगर आप इस इंजेक्शन को उपयोग में लाते हैं तो फिर आपके पशु को दिक्कत हो सकती है, तो इसीलिए भेड़ बकरियों को हमेशा अवॉइड करें। अब दोस्तों इसके बाद हम बात करते हैं इसकी एमआरपी की, कि कितने रुपए में इसे लिया जा सकता है। तो गाइज़ अगर हम बात करें ऑनलाइन की, तो ऑनलाइन इसको आजकल इसकी जो एमआरपी है वो तीन सौ तीन सौ चालीस रुपये है। बाकी आप जब देखेंगे तो आगे पीछे थोड़ी बहुत हो सकती है, ठीक है। और बाकी दोस्तों ये जो पिक आप देख रहे हैं अपनी मोबाइल स्क्रीन के ऊपर, तो इसमें अगर आप ध्यान से देखेंगे तो पशु को वॉट्स हुए हैं, यानी कि जो वॉट्स होते हैं वो पशु के शरीर में कहीं भी हो सकते हैं, थन में हो सकते हैं, स्किन पे हो सकते हैं, ठीक है। तो इन पे भी अच्छी तरह से वर्क करता है। और दोस्तों वॉट्स की एक और ट्रीटमेंट होती है, जैसे कि पशु का जो ब्लड होता है, पशु के खुद को जुगुलर वेन से ब्लड कलेक्ट किया जाता है और उसी ब्लड को फिर जो सबकट होता है उसको दे दिया जाता है एनिमल को, ठीक है। अब दोस्तों Anthiomaline का जो रूट होता है, ठीक है, तो आपको हमेशा क्या करना है कि इस इंजेक्शन को इंट्रामस्कुलर रूट के द्वारा ही पशु को लगाना होता है, ठीक है। और दोस्तों आईवी और सबकट इस इंजेक्शन को नहीं लगाया जाता है, इसका रूट ही इंट्रामस्कुलर है। और आपने क्या करना है कि डीप इंट्रामस्कुलर हमेशा इसको लगाना है, डीप इंट्रामस्कुलर इसको लगाना है और इसका जो रूट है वो हमेशा इंट्रामस्कुलर ही है, ठीक है।
तो इस बात का आपको ध्यान रखना है दोस्तों। और बहुत ही अच्छा ये इंजेक्शन है, फील्ड में काफ़ी ज़्यादा इसका यूज़ होता है और इन तीन चार डिजीज़ के ऊपर ये ज़्यादा काम करता है, ठीक है फ्रेंड्स। गाइज़ ये जो इंजेक्शन है Anthiomaline, इसमें जो साल्ट पड़ा होता है वो होता है Lithium Antimony Thiomalate, ठीक है। तो ये इसमें जो है साल्ट पड़ा होता है, बहुत सारी कंपनियों का ये आता है, ठीक है। सो गाइज़ अब हम बात करते हैं इसके डोज रेट की कि किस पशु में हमें क्या डोज रेट जो है इस इंजेक्शन की लगानी होती है। तो गाइज़ जैसे कि आपने डायग्नोस कर लिया है कि गाय को नेज़ल ग्रैनुलोमा हो गया है, ठीक है, तो उसमें आपको ये इंजेक्शन लगाना है गाय में। तो गाय में आपको क्या करना है कि 20 एम एल इस इंजेक्शन को वायल में लेना है, हमेशा नई नीडल और सिरिंज का आपको इस्तेमाल करना है, ठीक है। तो क्या करना है आपको कि 20 एम एल आपको जो है इंट्रामस्कुलर, डीप इंट्रामस्कुलर इसको लगा देना है, ठीक है फ्रेंड्स। और दोस्तों इसको आप क्या कर सकते हैं कि हफ्ते में एक बार फिर से दोबारा एनिमल में रिपीट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर एनिमल में क्या है कि वॉट्स वगैरह हो गए हैं, ठीक है, पेपिलोसिस जो होता है वो अगर हो गया है गाय और घोड़े में, तो उसमें आप क्या कर सकते हैं कि 15 एम एल वायल में लिया, नीडल और सिरिंज में लिया और फिर डीप इंट्रामस्कुलर लगा दिया। इसको क्या कर सकते हैं आप कि 48 आवर्स के बाद इसको लगा सकते हैं। तो गाइज गाय में इसकी डोज रेट 20 एम एल है और घोड़े में आप 15 एम एल तक इस इंजेक्शन को लगा सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें डॉग की, तो डॉग को क्या कर सकते हैं 0.5 एम एल से लेकर 2.5 एम एल तक, 0.5 एम एल से लेकर 2.5 एम एल तक डीप इंट्रामस्कुलर लगा सकते हैं, या फिर 1 एम एल भी इसको जो डॉग है उसको लगा सकते हैं। अब विड्रॉ पीरियड की हम इसमें बात करते हैं, तो इस इंजेक्शन को उपयोग में लाने के बाद, जैसे अगर मिल्क दे रही है, दूध दे रही है गाय, तो 7 दिन तक आपको दूध उपयोग में नहीं लाना है। उबाल कर आप पशु का दूध उपयोग में ला सकते हैं, ठीक है। अगर मीट अगर आप उपयोग में लाना चाहते हैं तो पूरे 28 डेज़ के बाद ही आप जो है मीट को उपयोग में लाएँ, ठीक है। तो इसकी जो है पूरा मैंने आपको Anthiomaline इंजेक्शन के बारे में जानकारी दे दी। सो गाइस अगर आपको Anthiomaline इंजेक्शन पर ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में।